हे गाइस, जय हिंद। मैं हूं संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Agri Mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AFO स्पेशल सीरीज़ के बारे में। ये पार्ट नंबर छः यहाँ पर होने वाला है। अभी तक पांच पार्ट इस सेशन के सीरीज़ के हो चुके हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, आप एक बार जाकर चैनल पर उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वो सीरीज़ रहने वाली है। तो यहाँ पर हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे और उनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी डिस्कशन हम करने वाले हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहना है। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है। सबसे पहले हम बात करें प्रीवियस पार्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया था, आपने उसका काफ़ी अच्छे तरीके से सही जवाब बताया था कुछ लोगों ने। तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन के सही आंसर की बात करेंगे। क्वेश्चन है what is seed rate of unirrigated barley या नॉन इरिगेटेड बार्ले की हम बात करेंगे तो हंड्रेड के जी पर हेक्टेयर यहाँ पर जो है राइट आंसर होने वाला है। फिर आगे बात करें red colour of soil is due to, यहाँ पर बात हो रही है अलग-अलग प्रकार होता है मृदाओं का, अलग-अलग टाइप होता है सॉइल्स का, उसी में एक प्रकार है रेड कलर सॉइल का। तो ये किसके कारण होता है? ये हेमेटाइट के कारण होता है, ये आपको याद रखना है। इसको हम अर्ली सॉइल के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है कि रेड सॉइल को हम अर्ली सॉइल के नाम से जानते हैं। Red colour due to presence of iron हम कह सकते हैं, ये पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको याद रखना है। आगे बात करें which of the following is highly salt tolerant crop, इनमें से कौन सी जो है हाईली सॉल्ट टॉलरेंट क्रॉप है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, I B P S A F O के दो हज़ार अठारह में ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी कि ये I B P S A F O में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा कॉटन, सबको पता है, अच्छा क्वेश्चन है। आगे बात करेंगे among which maize is commonly cultivated in India, यानी कि इनमें से कौन सा जो, अ, मेज है हमारे भारत में इसको हम कल्टीवेट करते हैं, हम इसको उगाते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि सर्टिवेंट नाम के एक साइंटिस्ट ने अठारह सौ निन्यानवे में on the basis of endosperm जो है मेज को सात अलग-अलग कैटेगरी में बांटा है, जैसे flint corn, dent corn, sweet corn, flour corn, pop corn, waxy corn और पॉड कॉर्न। तो इन्हीं को हम थोड़ा सा जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर मैं इसका राइट आंसर आपको बता दूँ तो फ्लिंट कॉर्न जो है वो हमारे इंडिया में कॉमनली इसको हम कल्टीवेट करते हैं। ये भी आपका एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर यानी AFO के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। थोड़ा सा हम क्लासिफिकेशन जान लेते हैं क्योंकि ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले हम बात करें तो ये on the basis of endosperm इसको सात अलग-अलग ग्रुप में बांटा है, किसको? मेज को।
ठीक है, सर्टेबेंट, सर्टेबेंट ने 1899 में इसको बांटा। पहला ग्रुप जो है वो डेंट कॉर्न, इसका साइंटिफिक नेम है जियामेज इंडेंटाटा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये जो है आपका यूएसए में इसको हम ग्रो करते हैं। फ्लिंट कॉर्न को इंडिया में हम ग्रो करते हैं और फ्लिंट कॉर्न का जो साइंटिफिक नेम है वो जियामेज इंडुराटा है, क्योंकि इनके साइंटिफिक नेम को भी आपको याद रखना है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो फ्लिंट कॉर्न की बात करेंगे तो जियामेज इंडुराटा। फिर बात करें स्वीट कॉर्न की तो यहाँ पर होगा जियामेज सेकेराटा, ये आपको याद रखना है। बात करें फिर आगे फ्लोर कॉर्न, ये होता है जियामेज अमाइलेसिया। इसके बाद एक होता है आपका पॉपकॉर्न, जिसको हम बोलते हैं जियामेज एवर्टा। ये भी बहुत एग्जाम में पूछा जाता है पॉपकॉर्न का साइंटिफिक नेम, तो जियामेज एवर्टा। फिर बैक्सीकॉर्न जियामेज सेराटिना होता है और पॉडकॉर्न होता है ट्यूनिकाटा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद रखना है पॉइंट्स को। फिर आगे हम बात करें क्वेश्चन नंबर चार की, तो यहाँ पर बात हो रही है which nutrient play an activist and catalytic role in photosynthesis. तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आंसर होगा यहाँ पर एम जी, आपको इसको याद रखना है। आगे बात करें, बात करें क्वेश्चन नंबर पाँच की, which cereals is known as poor man's food. ये भी अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा पाल मिलेट, ये आपको याद रखना है। फिर आगे बात करें क्वेश्चन नंबर छः की, quarantine importance pest of mango is. तो ये जो होगा यहाँ पर आपका मैंगो स्टोन बीबल, यहाँ पर आपका राइट आंसर होने वाला है। यहाँ पर आपका क्वारंटीन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंस हो जाता है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है, तो आपको इसको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे Avrodhi is a variety of gram resistance to. Avrodhi जो कि एक ग्राम की वेराइटी है यानी चने की वेराइटी है, ये रेजिस्टेंस है किसके लिए, तो ये बिल्ट रेजिस्टेंस वेराइटी है, ये हमको याद रखना है। ऐसा ही क्वेश्चन और पूछा था कि एस्कोलाइट, एस्कोकाइटा ब्लाइट के लिए इंपॉर्टेंट वेराइटी यानी रेजिस्टेंस वेराइटी, तो यहाँ पर आपका आंसर आता है गौरव, ये आपको याद रखना है। ये आपका नैनीताल बैंक में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में भी इसको कई सारे एग्जाम में पूछा है। तो एस्कोकाइटा ब्लाइट के लिए जो है गौरव रेजिस्टेंस है, अवरोधी जो है बिल्ट रेजिस्टेंस है। बेस्ट फॉर रेनफेड कंडीशन के लिए आता है यहाँ पर बी जी टू फाइव सिक्स या फिर पूसा दो सौ छप्पन भी हम इसको कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप सबको याद रखना है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर आठ की, तो क्वेश्चन नंबर आठ की यहाँ पर बात हो रही है happy seeder is useful in. आप सभी को रिसेंट पता होगा कि दो तीन साल से एक नया इम्प्लीमेंट है जो धान के हार्वेस्टिंग के बाद गेहूं की या वीट की सोइंग के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, इसको हैप्पी सीडर के नाम से जानते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। यहाँ पर सिंपली बताना है कि क्या काम करता है, तो ये कटिंग स्ट्रो, जो स्ट्रो होता है किसका, राइस का, उसको कट करता है और सोइंग करता है इन क्रॉप रेसिड्यू, मतलब जो धान का ही जो रेसिड्यू बचता है उन्हीं के बीच में ये क्या करता है, सोइंग करने का काम करता है अगली फसल को। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है। फिर आगे बात करें trench method of sugarcane planting is useful in.
तो ये कहाँ पर यूज़फुल होता है? ये कोस्टल एरिया में जो है काफ़ी यूज़फुल होता है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस की। तो यहाँ पर बात हो रही है which group of micro organisms have add highest biomass की यहाँ पर बात कर रहा है। तो हाईएस्ट बायोमास जो होगा आपका फंजाई यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे बात करें which variety of papaya is not gynodioecious. यहाँ पर ये पूछा है कि इनमें से कौन सी जो है पपाया की गाइनोडाइसियस वेराइटी नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम सिंपली बात करेंगे तो सूर्या, पूसा मेजेस्टी, कुर्ग हनीड्यू ये सब जो है गाइनोडाइसियस वेराइटी है, जबकि पूसा ड्वार्फ, पूसा नन्ना ये सब जो होती हैं वो डायोसियस वेराइटियाँ होती हैं। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। फिर इसके बाद आगे हम बात करेंगे sweet potato is a modification of, ये जो स्वीट पोटैटो क्रॉप होती है किसका मॉडिफिकेशन है? तो ये एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है, ये आपको याद रखना है। बीएचयू की एक परीक्षा में इसको पूछा गया था, एग्रीकल्चर की परीक्षा में, तो आपको इसको याद रखना है। आगे बात करें which breed has sword shape horn, यानी कि ये पूछ रहा है कि कौन सी नस्ल है। यहाँ पर मेनली ये भैंस की बात कर रहा है, बफेलो की यहाँ पर बात कर रहा है। स्वार्ड का मतलब होता है कि जिसके जो सींग हैं वो तलवार टाइप के होंगे, तलवार जैसा उनका शेप रहेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आपको याद रखना है। तलवार टाइप का कुछ इस प्रकार से उसके जो हैं सींग आपको देखने को मिलेंगे, कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार से उसके सींग तलवार नुमा आपको देखने को मिलेंगे। तो सब लोग जानते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर होगा यहाँ पर नागपुरी। और अगर सुरती की बात करेंगे तो ये जो होते हैं सीकल, सीकल शेप इसके हॉर्न होते हैं, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा है। सीकल शेप का मतलब होता है हंसियाकार इसके जो होते हैं, या दरातेकार, दरातेदार इसके सींग होते हैं। और मुर्रा की बात करें तो उसके कुंडी टाइप ऐसे होते हैं, मुड़े हुए उसके सींग होते हैं। ये मुर्रा की बात कर ली। तोड़ा की बात करेंगे तो तोड़ा जो है तमिलनाडु की काफ़ी फेमस ये बफेलो की नस्ल है, ये नीलगिरी हिल्स में मेनली पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट ये पॉइंट्स हैं जो आपको विशेष करके ध्यान रखना है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। फिर आगे हम बात करेंगे under stress condition which amino acid is accumulated in crop plant. तो स्ट्रेस की कंडीशन में कौन सा जो है अमीनो एसिड्स यहाँ पर अकुमुलेट होगा क्रॉप प्लांट्स के अंदर, तो काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन बन जाता है, मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर होगा यहाँ पर प्रोलिन। प्रोलिन जो है अमीनो एसिड्स ये अकुमुलेट करता है अंडर स्ट्रेस कंडीशन। फिर आगे बात करें the most commonly used agent for inducing polyploid in plant, तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। आंसर होगा यहाँ पर कोल्चिसिन, तो आपको इसको याद रखना है, कोल्चिसिन यहाँ पर सही आंसर है। फिर आगे हम बात करेंगे Laxmi Bhog is a popular mango variety from which region. Laxmi Bhog जो है एक मैंगो की काफ़ी पॉपुलर वेराइटी है और ये जो है वेस्ट बंगाल रीजन के लिए काफ़ी पॉपुलर है, ये आपको याद रखना है।
फिर आगे बात करें किसान क्रेडिट कार्ड, इसको शॉर्ट में हम बोलते हैं K C C। Kisan credit card was recommended by which of the following. तो ये जो है आर वी गुप्ता कमेटी के द्वारा इसको रिकमेंड किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है क्योंकि कमेटी से भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। रिसेंटली बैंक ऑफ महाराष्ट्र में भी एक कमेटी से क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आर वी गुप्ता कमेटी, कमेटी, ये आपको याद रखना है, किसान क्रेडिट कार्ड। फिर आगे बात करें क्वेश्चन नंबर अठारह की, removal of male bud after completion of the female phase in a banana is referred as. Simple भाषा में अगर हम बात करें कि रिमूवल ऑफ मेल बड, इसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम बोलते हैं डीनेबलिंग। ये आपको सिंपल ही याद रखना है। जो बंच का वेट होता है उसको इंक्रीज़ करने के लिए हम मेल बड को रिमूव कर देते हैं। ये मेनली प्रोसेस होती है कि बंच के वेट को हमको मतलब इंक्रीज़ करना है, गुच्छे के वजन को बढ़ाना है। एक होता है यहाँ पर मटोकिंग। मटोकिंग होता है मतलब कि जो सीडो स्टेम होता है आफ्टर बनाना हार्वेस्टिंग, हम उसको क्या करते हैं, कट कर देते हैं, उसको काट देते हैं। ये मटोकिंग होता है, ये आपको याद रखना है। प्रॉपिंग का मतलब होता है कि बनाना के जो पौधा है, पेड़ है, उसको सहारा देने के लिए हम क्या करते हैं, उसको बांध देते हैं किसी भी रस्सी से या फिर बांस के बड़े बड़े खंभे लगा के, तो इसको हम बोलते हैं प्रॉपिंग। तो इम्पोर्टेंट ये अलग अलग प्रैक्टिसेस हैं जो आपको याद रखना है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। फिर आगे बात करें, the rate of respiration is high in which of the following. तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन यहाँ पर अगर हम राइट आंसर की बात करेंगे, रेट ऑफ रेस्पिरेशन जो है सबसे ज़्यादा आपको जर्मिनेटिंग सीड्स में देखने को मिलेगा, यहाँ पर जो है राइट आंसर होने वाला है। फिर आगे बात करें, which was the first product in India get GI tag, यानी कि फर्स्ट प्रोडक्ट ऑफ इंडिया जिसको जीआई टैग मिला था वो है आपका Darjeeling tea. Most important question है मेरे हिसाब से, आपको इसको याद रखना चाहिए। अब हम बात करेंगे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, जिसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। फिर इसका जो राइट आंसर होगा हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पर है, Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants is located. तो ये कहाँ पर लोकेटेड है, Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants. Option है बड़ोदरा, रांची, पुणे, लखनऊ। तो इसको आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपने अभी तक Agri Mantra के टेलीग्राम के ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।